Bihar में पिछले दो हफ्ते से कोरोना के मामले में भारी तेजी देखने को मिली है, जिसकी वजह से कल से लेकर 31 तारीख तक बिहार सरकार ने पूरे प्रदेश में लॉकडाउन लागू करने का निर्णय लिया है। Tejashwi Yadav, आरजेडी के नेता नेता प्रतिपक्ष हमारे साथ हैं। तेजस्वी, क्या लगता है फिर से दोबारा लॉकडाउन करने की आखिर नौबत क्यों आ गई है बिहार में?
देखिए, लॉकडाउन को बढ़ाया गया, अब जो है इकतीस तक ये लॉकडाउन चलता रहेगा। लॉकडाउन इसलिए है क्योंकि बिहार में स्थिति भयावह है और आने वाले समय में ये स्थिति जो है कोरोना को लेकर के और भी विकराल रूप लेता जाएगा। संक्रमण जो है तेजी से फैल रहा है और इसका कोई इंतजाम नहीं किया गया। मार्च के महीने से अब तक जो है हम लोग लगातार सरकार को सचेत करते रहे हैं कि जांच की संख्या आप बढ़ाइए, इंतजाम आप अस्पताल को बेहतर बनाइए, लेकिन सरकार जो है इसमें फल नजर आई इसलिए क्योंकि उनको चुनाव की चिंता रही। आज देखिए क्या स्थिति हो गई है कोरोना को लेकर के। मुख्यमंत्री क्वारंटाइन है, पचासी लोग मुख्यमंत्री आवास में जो है वो पॉजिटिव पाए गए, पूरा सचिवालय पॉजिटिव पाया जा रहा है, बंद कर दिया गया है। आप गृह सेक्रेटरी जो हैं, होम सेक्रेटरी, वो भी पॉजिटिव, डिप्टी सीएम का कार्यालय वो भी बंद कर दिया गया। bjp में जो है ऑफिस में जो है लगातार पचहत्तर लोग पॉजिटिव पाए गए। कई डीएम, कई एसपी, कई पुलिसकर्मी, कई डॉक्टर की तो मौत हो गई, दो डॉक्टरों की मौत हो गई, कई आला अधिकारियों की भी, अपर सचिव की भी मौत हो गई है, आपने भी देखा होगा। और कुछ दिन पहले हमने एक वीडियो डाला था जहां बिहार सरकार के हेल्थ डिपार्टमेंट और चिकित्सा को लेकर के धज्जियां उड़ाई गई थी। जो कोरोना पॉजिटिव पेशेंट थे उसमें परिवार के लोग ही ऑक्सीजन चेंज कर रहे हैं, वो खुद बोल रहा ना डॉक्टर है ना कुछ है, खुद ही बदलाव करना पड़ा। आज उसके पिता की भी मौत होगी। तो ये जो भयावह स्थिति जो पैदा हुई है, लोग जो है वर्चुअल रैली की चिंता कर रहे हैं, लोगों की जान की चिंता नहीं है उनको, उनको सिर्फ अपनी चिंता है, अपने चुनाव की चिंता है, अपनी कुर्सी की चिंता है। नीतीश जी को अपनी कुर्सी की चिंता है। नीतीश जी नजर नहीं आ रहे, क्यों नहीं नजर आ रहे? क्योंकि क्वारंटाइन हो रखे हैं। क्यों हो रखे हैं? क्योंकि तेजी से संक्रमण फैल रहा है। और जहां मुख्यमंत्री दस बार चीजों को सैनिटाइज करवाया जाता है मुख्यमंत्री आवास, जब वहां तक ये पहुंच गया तो आप समझ सकते हैं कि आम नागरिकों की क्या स्थिति होगी। तो हम तो चाहते हैं कि लोकतंत्र में जब लोग ही नहीं रहेंगे तो तंत्र का क्या मतलब है? यानी आप बूथ से सीधे आप चले जाओगे शमशान, क्या आप लाशों के ढेर पे चुनाव कराइएगा? कितना उचित होगा? सिर्फ कोरोना ही नहीं, पूरा उत्तर बिहार जो है बाढ़ की चपेट में है। इस स्थिति में भयावह कई गांव डूब चुके हैं, भयावह स्थिति है और आने वाले समय में पता नहीं क्या होगा। और चलिए चुनाव कराएगा भी कौन? वही कराएगा ना, अधिकारी कराएगा।
कई अधिकारी पॉजिटिव पाए गए। अगर अधिकारियों से भी पूछा जाए तो वो भी नहीं चाहते कि भाई चुनाव हो। कई एसपी, कई डीएम, कई जिला में जितने अधिकारी, आला अधिकारी थे, ज़्यादातर जो है संक्रमण फैला है। और इलाज के लिए वो अपने जिला में नहीं करा पा रहे, अपने राज्य के व्यवस्था पे विश्वास नहीं है उनको। वो आते हैं पटना तो एनएमसीएच भी नहीं जाते, पीएमसीएच भी नहीं जाते, सीधे एम्स जाते। और एम्स में केवल वीवीआईपी लोगों को लिया जाता, आम लोगों को, गरीबों को नहीं लिया जाता। जो प्रिस्क्रिप्शन लेकर के भी आया वो भी कह रहा है, उसको भी एडमिट नहीं कराया जा रहा। तो ये भयावह स्थिति है। देखिए, मेरा स्पष्ट रूप से मानना है कि अगर कोरोना नहीं है, मानते हो कि कोरोना से किसी को जान को नुकसान नहीं है, चुनाव कराना चाहिए, तो आप परंपरागत तरीके से चुनाव कराइए। परंपरागत तरीके से जहां जनसंवाद होने दीजिए, लोगों के बीच जाने दीजिए। और अगर कोरोना है, लोगों के जान मान पे नुकसान है, खतरा है, आगे और विकराल रूप लेगा, तो आप चुनाव टाल भी सकते हैं। हड़बड़ी किस बात की है? क्योंकि लोकतंत्र में तो लोग का रहना जरूरी है। और आप bjp के लोग और जितने नीतीश जी अगर जो वर्चुअल रैली करते हैं, असल में ये वल्चर का काम कर रहे हैं। वर्चुअल रैली नहीं, वल्चर का काम कर रहे हैं। इनको अपनी चुनाव की चिंता है, कुर्सी की चिंता है। हम बार बार कहते रहे हैं, सचेत करते रहे हैं कि टेस्ट जो है ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाया जाए। मिनिमम तो आज के दिन में तीस हज़ार टेस्टिंग होनी चाहिए, लेकिन हो नहीं पा रहा। इसका दोषी कौन?
कल पहली बार दस हज़ार हुआ है।
एक दिन दस हज़ार हुआ, उससे पहले जो है पाँच छः हज़ार, पाँच छः हज़ार, और उससे पहले ग्यारह सौ, बारह सौ टेस्टिंग। और लगातार हम शुरू दिन से ही कहते रहे हैं, लेकिन कोई भी गंभीरता से नहीं ले रहा। ये लोगों को चुनाव की चिंता है और अपनी कुर्सी की चिंता है, ना कि गरीबों की चिंता है, ना कि लोगों की, आम नागरिकों की जान की चिंता है। और लोकतंत्र में तो मन, जनता मालिक होती है। चुनाव इसलिए होता ना कि लोगों की जिंदगी को बेहतर बनाया जाए, लोगों की जान को बचाया जाए। तो कहाँ ऐसा है कि भाई जान के रिस्क पे आप चुनाव कराइएगा। दूसरी बात, अगर आपको खतरा नहीं लगता है, अगर आप चुनाव कराना चाहते हो तो पैक्स का चुनाव क्यों रद्द किया आपने? पैक्स का चुनाव क्यों रद्द किया आपने? उससे पहले एमएलसी का ग्रेजुएट क्षेत्र का और स्टूडेंट वाला जो है, ग्रेजुएट और टीचर का जो चुनाव आता है एमएलसी का, वो होना चाहिए। वो क्यों नहीं करा रहे हो आप फिर?
जैसे जल्दबाजी क्या है Nitish Kumar को?
तो ये तो बड़ा चुनाव, अब ये तो हम नहीं बता सकते जब क्या डर है, ये तो वही बता पाएंगे।
जल्दबाजी क्या है आपको लगा? किसी बात का डर है उन्हें?
ये तो देखिए, हम लोगों को, सब लोगों को मिलकर के जो है चुनाव में आगे लगना चाहिए। और हो सकता है लोग कह भी रहे हैं कि भाई राष्ट्रपति शासन में चुनाव जो है मुख्यमंत्री नहीं कराना चाहते हैं, खुद मुख्यमंत्री रहते हुए में ही चुनाव कराना चाहते हैं। तो ये अपनी उनकी इंडिविजुअल बेनिफिट दे सकता है, लेकिन लोगों के मौत के साथ उनको खिलवाड़ नहीं करना चाहिए।
यानी राष्ट्रपति शासन का डर है उनको कि लग सकता है बिहार में?
लोग में चर्चा है, लेकिन उनको अपनी ही चिंता है इसमें भी। लोगों की जान की चिंता नहीं है। पूरा सचिवालय, पूरा प्रशासन जो है क्वारंटाइन हो रखा है। पूरा bjp के कई नेता हो रखे हैं, जेडीयू के कई मंत्री हो रखे हैं, तो भी उनको अपनी चिंता है। अपने लोगों की भी उनकी चिंता नहीं है, तो आप समझ सकते हैं बिहार की क्या चिंता होगी।
तेजस्वी, एक भागलपुर में आज एक वीडियो वायरल हुआ, एक आदमी मेडिकल शॉप पे गया दवा खरीदने के लिए, वहीं पे कोलैप्स किया, मृत्यु हो गई। चार घंटे से उसकी बॉडी वहीं पड़ी है, कोई उठाने वाला नहीं है, डर के मारे, कोरोना के डर से न प्रशासन आ रहा है न कोई आ रहा है, एंबुलेंस वाले भी छोड़ के भाग रहे हैं,
आप बहुत बद से बदतर, जब अपर सचिव गृह मंत्रालय के एडमिट नहीं किया जा सकता, जो इतना बड़ा अधिकारी है उसको एडमिट नहीं किया गया, वो मर गए, उनकी जान चली गई, तो आम नागरिकों का तो छोड़ दीजिए, कोई लाश उठाने वाला नहीं है।
कोई लाश उठाने वाला भी नहीं है चार घंटे।
ये तो अभी से नहीं, हम तो लगातार कह रहे हैं कि यहाँ पूरी तरीके से ये लोग चुनाव में हैं, लोगों की जान की थोड़ी ना इनको परवाह है। इनके लिए एक जान की भी कोई कीमत ही नहीं है इनकी, मतलब कि छोड़ रखा है सब कुछ भगवान भरोसे, जान की परवाह नहीं है, लोगों की फिक्र नहीं है, बल्कि एक एक जान का महत्व है। और ऐसी स्थिति में जहां एम्बुलेंस नहीं है, लोगों को उठाया नहीं जा रहा, जांच की व्यवस्था नहीं है, तो आप क्या समझ सकते हैं कि अब बिहार का आगे का क्या स्थिति होगा। और आप समझिए कि अगर चुनाव होगा तो एक दिन में कितने लोग सड़कों पे उतरेंगे, करोड़ों की संख्या में। और जेडीयू कहती है कि एक चरण में चुनाव करा दो। अगर सात करोड़ वोटर्स हैं, अगर एक चरण में अगर चुनाव होगा, अगर 50-60 परसेंट भी टर्नआउट होगा तो लगभग साढ़े तीन करोड़ होता है, और उसमें पचास लाख अगर पुलिस प्रशासन को ले लीजिए जाए तो चार करोड़ लोग अगर सड़कों पर रहेंगे एक दिन, तो क्या आफत आएगी? इसका कौन दोषी होगा, कौन जिम्मेदार लेगा?
आपके पार्टी भी विधायक भी आज एक वीडियो वायरल हुआ है, उस झरने में नहा रहे हैं, संक्रमण नहीं फैल सकता इतने लोगों के साथ, कुछ उनको भी बोलेंगे कुछ?
सभी लोगों को जो है हम लोग जो है बात कर रहे हैं, और इस पे हम लोग सब लोग जो है, हमने तो वो देखा नहीं है जो आपने बताया है।
संजय यादव है आपके विधायक,
देखो क्या पता उनका टेस्ट का रिपोर्ट आया नहीं आया, क्या है, उनसे हम लोग जो है बात करेंगे, पता करेंगे कब की तस्वीर है और जो कदम उठाना होगा उठाएंगे।
ऐसे नहीं करना चाहिए इस तरीके से इस माहौल में, आपको लगता है?
एकदम नहीं करना चाहिए, इसके हम पक्ष में नहीं हैं। लोगों को बचाव की जरूरत है, चाहे हमारे पार्टी के लोग हों या कोई हो, सावधानी नहीं बरतेंगे तो हम जो है पार्टी जो है उस पर जो है उचित कार्रवाई करेगी।
अच्छा, आप कह रहे हैं Nitish Kumar क्वारंटाइन में, तो क्या उनको भी कोरोना मतलब वो कुछ संक्रमण हुआ है क्या जो आप कह रहे हैं इस तरीके से?
अब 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 हम तो नहीं कह सकते, लेकिन यह थोड़ा अजीब लगता है कि मुख्यमंत्री आवास में अगर पचासी लोग संक्रमित पाए जाते हैं, उनके अधिकारी से लेकर उनके परिवार के लोग घर के अंदर बाहर पूरे आवास में, तो शायद एक लोगों का बात है कहने का कि शायद उनको भी पॉजिटिव हो रखा हो, ये ना हो कि भाई बाहर बताया हो कि वो नेगेटिव है, बाहर उन्होंने हो सकता है बताया नेगेटिव है, क्योंकि भाई सवाल फिर उठने लग जाएंगे जब मुख्यमंत्री नहीं बचा कोरोना से तो आम लोगों की क्या स्थिति है।
इस बात की आशंका आपको भी लगती है?
शंका है, पूरी शंका है।
तो Tejashwi Yadav साफ तौर पे कह रहे हैं कि बिहार में काफ़ी तेज़ी से जो है वो संक्रमण फैल रहा है। ऐसे में जिस तरीके से बड़े-बड़े नेता हो, मुख्यमंत्री हो, उन सब लोग के कह सकते हैं, जैसे मुख्यमंत्री के आवास में भी इतने लोगों को कोरोना हुआ है, bjp के नेता जो है वो संक्रमित पाए गए हैं। ऐसे में चुनाव बिहार में कराना उचित नहीं होगा और इसीलिए वो मांग कर रहे हैं कि बिहार में विधानसभा चुनाव जो है वो कुछ वक्त के लिए टाल दिया जाना चाहिए। कैमरा पर्सन दीपक कुमार के साथ रोहित सिंह, पटना।